Hello everyone, good evening. तो चलो आज मैं आपके लिए बहुत एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ लेके आई हूँ। दिल्ली गवर्नमेंट का जो बोर्ड है DSSSB का, उसने वैकेंसीज निकाली है, टीचिंग वैकेंसीज निकाली है, जो कुछ इस प्रकार अपन देख लेते हैं। टीजीटी हिंदी मेल फीमेल निकाली है, साइंस की निकाली है, मैथ्स की निकाली है, सोशल साइंस की निकाली है, बंगाली टीचर की भी है। उसके अलावा नर्सरी टीचर, प्राइमरी टीचर की वैकेंसीज भी निकाली गई है। काफ़ी अच्छी वैकेंसी निकाली है, काफ़ी टाइम बाद में निकली है, ठीक है। एंड एप्लीकेशन फॉर्म इसके आप देख सकते हो कब से स्टार्ट हो रहे हैं। एप्लीकेशन फॉर्म की डेट देख लो, ट्वेंटी फाइव से है एंड इट लास्ट कब तक है, ट्वेंटी फोर जून तक है, ठीक है। तो चलो अब पहले आपके पास मोटो नहीं था, चलो आपके पास एक मोटो है, पढ़ने के लिए स्टार्ट हो जाओ, सब लग जाओ कि चलो अभी कुछ वैकेंसीज आई हुई है तो हम लोग उनकी प्रिपरेशन शुरू कर सकते हैं, ठीक है। टीजीटी हिंदी की भी आप देख सकते हैं टोटल कितनी है। टीजीटी हिंदी की टोटल है five five one, five hundred fifty one है, जो कि फ़ीमेल की है, एंड मेल की फाइव हंड्रेड फिफ्टी सिक्स है। और फिर नेचुरल साइंस की मेल की वन ज़ीरो फोर ज़ीरो है, फ़ीमेल की एट ट्वेंटी फोर है, मैथ्स फीमेल की टीजीटी की है one one six. And TGT वालों में हमें क्या क्या चाहिए, डिग्री क्या क्या चाहिए, चलो पहले हम वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं ग्रेजुएशन चाहिए, वो सब्जेक्ट के हिसाब से हमें जो भी ग्रेजुएशन है चाहिए वो चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा हमारा सीटेट क्वालिफाइड होना चाहिए एंड नॉलेज ऑफ हिंदी और होना चाहिए, ठीक है। और बीएड मस्ट, जहाँ पे बीएड है वहाँ बीएड, कई जगह बीएड के अलावा भी दो साल का जो डिप्लोमा लगता है वो भी चलेगा। और परसेंटेज फोर्टी फाइव से अबव होनी चाहिए, फोर्टी फाइव परसेंट से अबव होनी चाहिए, ठीक है। और इसमें एज रिलैक्सेशन भी मिला हुआ है, ओके। तो आप ये सारा इसके अंदर देख सकते हैं जाके, जो डीएसएसबी की वेबसाइट है उस पर आप जाके देख सकते हैं, दिल्ली गवर्नमेंट वाली पे, ओके। एंड नर्सरी टीचिंग वाले में क्या है, uh, इसमें जो डिप्लोमा होता है, फिर जो बीटीसी के होता है दो साल का होता है, ट्वेल्थ प्लस वो वो चाहिए, राइट। तो काफ़ी वैकेंसीज निकली है प्लीज़, और बंगाली टीचर की भी निकली है एक दो वैकेंसीज, है ना। तो आप ये नोटिफिकेशन पक्का देखिए, okay. And age limit, education qualification, देखो सब चीज़ इसमें दी हुई है, है ना। CTET is must for TGT, right. साथ में आप एजुकेशन का बैचलर्स डिग्री देख सकते हैं, कौन किसमें कौन सी कौन सी चाहिए। और जैसे नेचुरल साइंस के लिए क्या है, English, mathematics, physical science, social science, CTET है ही और बीएड है ही साथ में, ओके। फीमेल मेल दोनों के लिए क्वालिफिकेशन तो सेम ही रहेगा, है ना। और मैथ्स वाले के लिए मैथमेटिक्स चाहिए, ओके।
बंगाली टीचर की भी आई है वैकेंसी, पर इसमें नॉलेज ऑफ ये बंगाली वाला भी होना चाहिए हमारे पास में, और इसमें भी सी टेट भी मांगा है एंड बीएड हो जाएगी साथ में। वैकेंसीज भी काफ़ी सही आई है इस बार। और नर्सरी एनटी वाली भी देख सकते हैं, है ना, प्राइमरी टीचर की भी है। अगर आप लोग के पास क्वालिफाइड डिग्री है और अगर आप एप्लीकेबल हो तो प्लीज़ एक बार देखना ज़रूर, है ना। एंटी नर्सरी टीचिंग के लिए आप देख सकते हैं, must have pass Hindi, Hindi चाहिए सेकेंडरी लेवल और diploma certificate nursery teaching education, ये जो बीटीसी होती है, एसटीसी वगैरह होती है ना, यही। बीएड वाला नहीं चलेगा बीएड के अलावा, ठीक है। बीएड के अलावा नर्सरी टीचिंग का अलग होता है एंड ट्वेल्थ क्लास का पासिंग होना चाहिए, ठीक है। तो आप ये नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं दिल्ली गवर्नमेंट की वेबसाइट से और वहाँ से इसकी सारी इन्फॉर्मेशन देख लेना, ठीक है। Thank you so much for watching.